नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। अभी का जो समय फिलहाल चल रहा है वो इंडियन इकोनॉमी के लिए एक अलर्ट का समय है। यहाँ पर हमें सावधान हो जाना चाहिए, ऐसा खुद RBI के गवर्नर मिस्टर शक्तिकांता दास ने कहा है। पिछले 100 सालों में सबसे बुरा क्राइसिस हम यहाँ पर देखने वाले हैं। बैंकों के एनपीएस यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं, तो इसकी वजह से stock market पे क्या अफेक्ट पड़ेगा, हमारी लाइफ पे क्या अफेक्ट पड़ेगा, हमारी फाइनेंशियल हेल्थ पर क्या अफेक्ट पड़ेगा, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए बात करते हैं इन्हीं कुछ स्टेटमेंट्स के बारे में। तो RBI governor mister Shaktikanta Das ने खुद कहा है कि कोविड nineteen is the worst health and economic crisis in hundred years, यानी कि पिछले 100 सालों में इससे बदतर कभी भी हमें सिचुएशन देखने को नहीं मिली है। सबसे गंभीर सिचुएशन यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है, जो कि एक अलार्म है हमारी इंडियन इकोनॉमी के लिए। डिटेल में जानेंगे तो उन्होंने ये भी कहा है कि नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हमें देखने को मिलेंगे आउटपुट में, जॉब्स में और हमारी वेलबींग में, जो कि इंडिया की मीडियम टर्म आउटलुक को थोड़ी सी परेशानी में डाल सकते हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जो पैंडेमिक चल रहा है उसने एक बड़ा सा डेंट डाल दिया है existing world order, global value chains और साथ ही साथ लेबर एंड कैपिटल मूवमेंट्स में। लेकिन उनका कहना है कि ये समय एक परीक्षा का समय है, हमारी इंडियन इकोनॉमी कितनी रोबस्ट है यानी कि कितनी मजबूत है ये जानने का हमारा समय है, ये हमारी परीक्षा है, तो उसमें हमें पास होकर ही रहना है। उन्होंने ये भी कहा है कि इंडिया की जो मीडियम टर्म आउटलुक निकल कर आती है फिलहाल तो अनसर्टेन दिखाई दे रहा है, कुछ भी कह नहीं सकते, लेकिन कंट्री ने रीओपन करना शुरू कर दिया है दो महीनों के नेशन वाइड लॉकडाउन के बाद। डिमांड एंड सप्लाई थोड़ा सा बढ़ना शुरू हुआ है, लेकिन अभी भी पिछले समय से काफ़ी कम है। और जो पॉलिसीज RBI अब तक ला चुके हैं और वो तो अच्छा खासा हमें रिस्पॉन्स दिखाई दे रहा है, अच्छी काम भी हो गई है, लेकिन उनका कहना है आगे आने वाला समय और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे कैसे स्टेप्स लिए जाएंगे उस पर काफ़ी ज़्यादा सिचुएशन डिपेंड करेगा। तो यहाँ पर एक पॉजिटिव स्टेटमेंट भी दिखाई देता है, जो कि इंडियन इकोनॉमी में हमें थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिल रही है, नॉर्मलसी की तरफ जाती हुई नजर आ रही है हमारी Indian economy after easing of restrictions. आपको पता होगा लॉकडाउन के जो पहले के कुछ समय था वहाँ पर नियम बहुत ही स्ट्रिक्ट रखे गए थे, लेकिन वहाँ पर हमें रेस्ट्रिक्शंस देखने को मिल रहे हैं, जिसके कारण कंपनी अच्छे से ऑपरेट कर पा रही है। उन्होंने ये भी कहा है कि कंट्री के बैंकिंग और फाइनेंशियल सिस्टम को कैपेबल होना अगर कैपेबल होना होगा अगर वो इस खराब समय को फेस करना चाहते हैं और उसे सर्वाइव भी करना चाहते हैं। उन्हें अपने गवर्नेंस यानी कि मैनेजमेंट को भी अच्छे से सुधारना होगा, साथ ही साथ अपने रिस्क को भी अच्छी तरह से मैनेज करना होगा। उन्होंने ये भी कहा है कि बैंकों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कैपिटल रेस करने की, जिसकी वजह से वो आगे सर्वाइव कर पाए। उन्हें कोई भी समय का वेट नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर उनके फेवर में सिचुएशन आती है तो उन्हें अपने कैपिटल को रेस करना चाहिए, क्योंकि आगे आने वाले समय में हमें हायर नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यानी कि एनपीएस बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं। लॉकडाउन के कारण हमें एनपीएस में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है।
तो हमने देखा सिचुएशन यहाँ पर कोई अच्छी दिखाई नहीं दे रही है। RBI के गवर्नर खुद स्वीकार रहे हैं कि सबसे खराब समय पिछले सौ सालों में हमें देखने को मिल रहा है। हेल्थ क्राइसिस भी है और Economic Crisis भी, वर्स्ट क्राइसिस हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। RBI के गवर्नर ने खुद ये बात स्वीकारी है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि एनपीएस बढ़ने की क्षमता बहुत ही बढ़ चुकी है, एनपीएस बहुत ज़्यादा ऊपर जा सकते हैं, तो हमें स्पेशली बैंक्स में बहुत संभल कर इन्वेस्ट करना चाहिए। और कुछ ही समय पहले, कुछ ही दिनों पहले ऐसा भी उन्होंने कहा था कि इंडियन इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकती है। तो जब कोई इतना बड़ा आदमी खुद RBI का गवर्नर इस बात को स्वीकार रहा है तो हमें भी इस बात को समझना चाहिए और सोच समझ कर ही इन्वेस्ट करना चाहिए। इसीलिए मैं आपको काफ़ी समय से बता रहा हूं, हमें एग्रेसिव होकर बैंकों में, फाइनेंशियल सेक्टर्स में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अभी करने से बचना चाहिए, जो कि ऑलरेडी काफ़ी ऊपर निकल चुके हैं। जहां पर आपको वैल्यू मिल रही है वहां पर ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा और ज़्यादा ओवर बाय मत कीजिएगा, अपने कैश को अपने हाथ में रखिएगा। हमेशा किसी भी परिस्थिति के लिए रेडी रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.